आपके साथ हाजिर है साना कैसर आज मैं आपको बेसन की रोटी बनाना सिखा रही हूँ इससे पहले कि हम बेसन की रोटी बनाना शुरू करें जल्दी से मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए यहाँ मैंने एक कप बेसन लिया है और आधा कप आटा लिया है नॉर्मल ग्यों का आटा एक गिलास तक्रिवन मैंने हाँ पानी ले लिया है आपको जिक्ती जरुवत हो दो बढ़ाने के उसके साफ से हम पानी ले लेंगे और जो मसाले चाहिए हमें एक चाय का जम्चा नमाग एक चाय का जम्चा कुटवी मिर्चे एक चाय का जम्चा पिसवर गर्मसाला एक चाय का जम्चा धनिया पाउडर कुटा हुआ धनिया और एक चाय का जम्चा मैंने हल्दी लिया है एक चाहे का चमचा मैंने चात मसाला लिया है और मैंने एक प्यास जोटी उसको बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है ऑमेलेट की तरह का एक खाने का चमचा हरधनिया एक खाने का चमचा पौदीना उसे भी काट लिया था तीन से चार हरी मिर्चे बारी काट ली हैं बिल्कुई चॉप कर ले ते लिए अब हम पहले बेशन और मैदे को मिक्स कर लेते हैं आची तरह बेशन और आटा मिक्स हो चुका है अब इसमें ड्राए मसाले आड़ कर देंगे सारे अब इन सब को चीजों को भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मिक्स हो गया अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसको एक साथ हमें जाधा पानी नहीं डालना क्योंकि बेशन में अगर जाधा पानी एक साथ डल गया तो डो अच्छी नहीं बनेगी बहुत एथियाद से एक एक दो दो चमचे पानी डालते जाएंगे और आटे को गूनते जाएंगे अब देख सकते हैं कितने अच्छी डो तैयार हो चुकी है अब हम इसे अच्छी तहां गून लेंगे चैनल दो तैयार हो गई है अब हम इसको रेस्ट देंगे कम से कम दस मिनट के लिए दस मिनट हो चुके थे डो रेडी हो चुकी है हमने आटा डर्स्ट किया और एक पेड़ा लेकर हमने उसको बेलना शुरू कर दिया तब हम आने पहले से जर्म कर लिया था अब हम इसमें बेसंग की रोटी डाल देंगे जैसे ही एक से दो मिनट में एक साइड से कुप होगी हलकी सी हम इसको टर्न करेंगे यह देखें इसी तहां दोबारा इसको टर्न कर देंगे और इस पर हमने ऑईल लगा दिया है इसमें भी आपनी च्वाइस के मुताबिक बटर ऑई घी जो चाहिए आप दूस कर सकते हैं अच्छी तरह करने गोल्डन बिल्कुल गोल्डन करना है हमेशा और क्रिस्पी करना है बेतरीन बेस्ती रोटी तैयार हो जाएगी इसी तरह म और उसको भी मैंने पराठा बना लिया है बेसन का ये देखें कितनी अच्छी बेस्ती रोटी और स्पाइसी तैयार हुई है चटपटी अचार के साथ और तली हुई हरी मुर्चों के साथ इसको सर्फ करें रायता सलाट जिसके साथ भी आप खाना चाते हैं लेकिन ये अच अच्छी लगती है उमीद है मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स रेसिपी के साथ अल्लहाफिस